हेलो साथियों, नमस्कार। जैसे कि अभी आज आप लोगों ने खबर देखी होगी कि विजय माल्या को चार महीने की सजा हुई है और दो हज़ार रुपए का जुर्माना हुआ है। अब सोशल मीडिया को मैं देख रहा था तो बहुत सारे लोग इस बात के लिए कमेंट कर रहे थे कि इतना धनाढ्य व्यक्ति, इतना धनी व्यक्ति, लेकिन फिर भी उसके लिए सिर्फ और सिर्फ जो पनिशमेंट लगाया है वो दो हज़ार रुपए का, बल्कि तो उसे दो हज़ार करोड़ रुपए का भी पनिशमेंट लगाते तो वो भी कम था। तो ऐसी स्थिति में आखिर ऐसा क्यों किया? क्या इस तरीके के जो जजमेंट है, क्या वो कोर्ट की तरफ से गलती है? जी नहीं, ये कोर्ट की तरफ से गलती नहीं है। बिल्कुल सोच समझकर ये फैसले दिए जाते हैं और इसके पीछे पूरा कॉन्सेप्ट की बैकिंग होती है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। याद होगा आपने संविधान का अनुच्छेद नंबर 14 पढ़ा होगा। संविधान का अनुच्छेद नंबर 14 यानी 14 नंबर का जो अनुच्छेद है वो राइट टू इक्वालिटी के बारे में बात करता है। आखिर ऐसा क्यों हुआ कि विजय माल्या को सिर्फ 2000 रुपए का जुर्माना लगाया गया? इसका सवाल, इस सवाल का उत्तर जो है वो आर्टिकल 14 में है। आर्टिकल 14 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि इक्वालिटी बिफोर लॉ, यानी कि कानून के समक्ष सभी लोग समान है, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, सभी के सभी कानून के समक्ष समान है। यदि चाहे वो गलती अमीर करे, यदि वो गलती सेम है और चाहे वो गलती गरीब करे तो पनिशमेंट दोनों को बराबर मिलेगी। ये कॉन्सेप्ट कहता है इक्वालिटी बिफोर लॉ का। लेकिन अब आप लोग जो विचार कर रहे हैं, आप लोग जो बातें कर रहे हैं कि ऐसा क्यों हुआ, उस कॉन्सेप्ट की यदि हम बात करें तो वो कॉन्सेप्ट है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, यानी कहा जाता है समान परिस्थितियों में समान व्यवहार होना चाहिए, है ना। तो दूसरा कॉन्सेप्ट है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, यानी समान परिस्थितियों में समान व्यवहार या विधियों का समान संरक्षण। तो ऐसी स्थिति में जब हम कह रहे हैं कि कोई अमीर व्यक्ति बड़ा ऑफेंड कर रहा है तो हमें उस पर ज्यादा इकोनॉमिक चार्जेस लगाने चाहिए, उस पर ज्यादा जो है उसका जुर्माना लगाना चाहिए। ये बात सही है। ये किस कॉन्सेप्ट के अनुसार से सही है? Equality, sorry, equal protection of law, जो कि कॉन्सेप्ट लिया गया है यूएसए से। वहीं इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ की बात करें तो ये यूनाइटेड किंगडम से, ये यूके से, ये ब्रिटेन से ये कॉन्सेप्ट लिया गया है। सो अब आपको समझ में आया होगा कि आखिर ऐसा क्यों हुआ कि विजय माल्या को सिर्फ और सिर्फ दो हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया, क्योंकि यहां पे जो प्रिंसिपल फॉलो किया गया है वो इक्वालिटी बिफोर लॉ का प्रिंसिपल फॉलो किया गया, पहली बात। दूसरी बात, यदि आप एक बात देखें, यदि गौर से इस बात को देखें, समझें, समझने की कोशिश करें, तो इन पे चार माह का इन पे क्या लगा गया, चार माह का, चार माह इनको जेल में भी रहना पड़ेगा, है ना। कोर्ट की अवमानना के चलते, यानी कंटेम्प्ट, contempt of court के चलते इन्हें चार महीने जेल में भी रहना पड़ेगा। चार महीने इनको फोर मंथ जेल में भी रहना पड़ेगा। अब फोर मंथ जेल में क्यों रहना पड़ेगा, आप समझो।
ये इसलिए रहना पड़ेगा क्योंकि ये तो बहुत धनाढ्य व्यक्ति है, बहुत अमीर व्यक्ति है, ये चाहे तो पैसे के बल पे बोल देगा कि भाई तुम 100 करोड़ ले लो लेकिन मैं जेल में नहीं रहूँगा। लेकिन भारत का संविधान, या फिर मैं बात करूँ कि इक्वालिटी बिफोर लॉ का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या कहता है, चाहे तुम कितने भी धनाढ्य क्यों ना हो लेकिन कानून के समक्ष तुम समान हो, तुम्हें जेल भी जाना पड़ेगा। तो ये एक इक्वालिटी के प्रिंसिपल को स्टैब्लिश कर रहा है, ये इक्वालिटी के प्रिंसिपल को स्टैब्लिश कर रहा है। अदरवाइज यहाँ पे क्या हो सकता था, बोल देते कि तुम 100 करोड़ रुपए दे दो, 4 महीने जेल, जेल में रहने की जरूरत नहीं है। तो ये क्या हो जाता, ये तो equality, equal protection of law की बात हो जाती है, लेकिन यहाँ पे इक्वालिटी बिफोर लॉ का प्रिंसिपल फॉलो किया गया है। समझ रहे हैं आप मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? तो आर्टिकल 14 को आप जब पढ़ेंगे तो इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ और इक्वालिटी बिफोर लॉ दोनों कॉन्सेप्ट को आपको समझ में आएँगे। और यहाँ पे गरीबी और अमीरी का भेदभाव खत्म हो जाता है, सब कुछ सभी को संविधान के, संविधान के अनुरूप, या मैं बोलूं कि कानून के समक्ष, कानूनी, संविधान के समक्ष सभी के सभी लोग समान यहाँ पे ट्रीट किए जाते हैं इक्वालिटी बिफोर लॉ के कॉन्सेप्ट में। सो, ऐसे ही जानकारी के लिए, ऐसे ही कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, आखिर क्यों, कैसे, कहां, क्यों, कैसे, क्या हो रहा है, इन सबको समझने के लिए Exam Drishti को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, छोटी-छोटी वीडियोस हैं, सबको शेयर कीजिए, उनको भी नॉलेज को बांटिए। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।